हेलो दोस्तो नमस्कार ऐसे हम किसी चैनल में आप सबी लोग का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो इस वीडियो में वापस हम लोग यहापे चर्चा करने वाले इंडिया का सबसे बड़ा IPO जो आज तक कभी नहीं हुआ होगा इतना बड़ा साइज रहेगा उ यहापे कोई अभी तक गैरेंटी नहीं यह सारी चीज़ों की बट यह न्यूस जो सामने आ रही है इसे हम लोग यह कह सकते कि शायद से यहापे वापस सरकार के द्वारा यहापे हलचल देखने को मिल रहें कि जितना जल्दी हो सके वो यहापे LIC का IPO जल्दी से जल्द यह यहापे दिखा दी 55% के आसपस recovery हम लोगों को देखने को मिलिए तो यहापे हम लोगों को रोजरी बायोटेक का भी IPO आते हुए देखने को मिला उसका response भी जबरदस्ता लिस्टिंग भी गजब की दी तो यहापे आगे भी IPO लाने की बाते की जा रही है यूटिया AMC का भी IPO आने वाला है वो भी लगबग 13,000 से 15,000 करोड के आसपस हो सकता है सो मतलब totally हम लोग market cap की बात करें IPO रहेगा 3,000 करोड 35,000 करोड के आसपस सो यहापे वापस बताया जा रहा है कि LIC के IPO से related सरकार की वापन हल चले शुरू हो चुकी है and सरकार यह IPO क्यों ला सकती इसके divestment से related काम काच करें क्योंकि सरकार को पैसा चाहिए फिलाल की situation आप सबी लों को पता है चाहे वो BPCL के भी divestment की बात हो Air India के divestment की बात हो या फिर किसी भी company की या फिर LIC की भी हिस्सा बेचने से related बात हो या फिर IRCTC की भी बात सामने आई थी कि वो offer for sale यहापे ला सकते ह तो इसलिए strongly possibilities बताई जारी कि इसी साल हम लोग को शायद से LIC का IPO देखने को भी मिल सकता है हला कि guarantee कुछ भी नहीं है बट जिस तरीके से सरकार यहापे कदम उठा रही है हम लोग जरूर कि यहापे कह सकते है कि हम लोग को इसी साल शायद से LIC का IPO यहापे आते वे देखने को भी मिल सकता है बहुत सारे questions से कि उसका size कितना रहेगा उसकी pricing क्या रहेगी उसी से related हम लोग कुछ यहापे important बाते देखने वाले हैं जो latest update है वो भी हम लोग इसी वीडियो में यहापे देखने वाले है तो चले तो फटा बड़ इसी वीडियो को स्टार्ट करते बड़ Specifically जो latest वीडियो है stock market में big loss क्या आप इसके लिए तैयर है यह वीडियो जरूर देख लेना दोस्तो दोनों वीडियो के link आप लोग को description box में मिल जाएगी and stock market classes इस चैनल पे अगर आप लोग जाते हो तो आप लोग देख सकते हो एक गजब का वीडियो लगबग 50,000 से भी ज जबरदस एक news यहाँ पे देखने को मिली थी जो कि आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं the government has approved the appointment of SBA, CAP and Deloitte as the pre-IPO transaction advisors for the listing of Life Insurance Corporation of India मतलब ही LIC यह हम लोगों को यह जो चीजे देखने को मिल रही थी यह sources के द्वारा यह सारी news सामने आ रही थी मतलब यहाँ पे हम लोग कह सकत LIC के जो IPO से related जो news है उससे वापस हम लोगों को बाजार यहाँ पे गरम होते वे जरूर देखने को मिल रहा है आप सभी लोग का बता है LIC के सबसे बड़ा अगर कोई problem है तो वह है valuation इतनी बड़ी company है exactly valuation क्या रहेगा उसका price क्या रहेगा इसी से related सारी चीजे हम लोगों को कि सरकार वापस यहाँ पे IPO से related LIC के IPO से related यहाँ पे हल चल करते हुए देखने को मिल रही है उसी के साथ साथ हम लोग यह कह सकते है कि सरकार को पैसा तो इससे ज़रूर मिलेगा एंड उसी के साथ हम लोग यह भी कह सकते कि insurance sector की जो ताकद है मतलब जो बाजार से related यह और भ कोनो company लगबग 3 साल के ही बीतर बीतर हम लोग को यहाँ पर निफ्टी-फ्टी में जगा मिलते हुए देखने को मिली है सो हम लोग कह सकते कि insurance business आगे जाके जबरदस ग्रूम हो सकता है in fact अगर हम लोग बात करे before Corona जो यहाँ पर insurance business हुआ करता था मतलब अगर हम लोग ATC की जो tax deduction में जो यहाँ पर जो facility रहती है उनको जो deduction के लिए वो ATC के लिए insurance लेते थे सो यहाँ पर अभी after Corona बहुत सेरो लोग को पता चला है कि insurance लेना कितना ज़्यादा important है उसका importance actually अभी समझ में है तो बहुत सेरो लोग यहाँ पर insurance के और वापस यहाँ पर दुबारा मोड सकते हैं तो हम लोग जरू कह सकते हैं दो एडवांटेज हम लोग को देखने को मिलेंगे कि insurance सेक्टर आगे ग्रोह भी हो जाएगा और उसी के साथ साथ अभी वापस बाजार recover भी हो चका है IPO का सिलसिला शुरू हो भी चुका है एक already IPO successful launch भी हो चुका है तो LSE के भी IPO की चर् रही है तो लगबग सरकार यहाँ पर 10% तक के stake यहाँ पर बेच सकते हैं लिस्टिंग का पर होगी दोनों जगे national stock exchange के उपर भी and Bombay stock exchange के उपर भी दोनों जगे पर हम लोग को यह चीजे यहाँ पर देखने को मिलने वाली है यहाँ पर प्लानिंग हो रही है दोस्तों लगबग 80,000 से लेके 1,000,000 करोड यहाँ पर इतना बड़ा मेगा IPO आट्स तक अभी हम लोगों ने देखा नहीं है मतलब आप कह सकते दोस्तों यहाँ पर एक important point में जरू स्टार मारके बताना चाहूंगा सिर्फ 10% stake sale की बात हो रही है फिर भी 1,00,000 करोड तक का IPO बन रहा है मतलब आप total size समझ सकते कि LSE की कितनी बड़ी रहेगी एक expert ने भी यह कहा था कि इस IPO को एक साथ लाना possible बिलकुल नहीं रहेगा यहाँ पर उसको ट्रांचेस में लाना पड़ेगा सो हम लोग कह सकते हैं first 10% अभी लाए जा रहे और इसकी जो शुरुवात थी दोस्तो आप सभी लोग पते है जो बजेट हुआ था यूनियन बजेट की जो speech थी 2021 के आप लोग जरू चेक आउट कर सकते हैं जो हमारी finance minister निर्मला सितरा मंजी थी उन्हों नहीं यह इससे related announcement किया था कि जो उनकी जो party है उनका जो prospectus भी अगर आप लोग देखोगे तो उनमें भी एक point रखा था कि LIC को वो यहाँ पर जरूर लिस्ट करवाने की कोशिश यहाँ पर करने वाले हैं सो दोस्तों जितने भी details available है LIC के IPO से related वही मैं अभी आपकी समने आपर बताऊंगा जैसे कि कब issue open close होगा तो इसी साल की यहाँ पर फिलाल expected date बताई जा रही है 31st March 21 के पहले शायद से आ सकता है ऐसे ही यहाँ बाते हो रही है इसकी कोई guarantee नहीं क्योंकि इसके पहले भी 3-4 बार ऐसी news यहाँ पर आ चुकी थी टाइप अगर आप लोग देखोगे तो book building offer ही रहेगा price band के अगर हम लोग बात करें तो कुछ भी चीज़े यहाँ पर नहीं है क्योंकि अभी तक value chain properly calculate नहीं हुआ है minimum lot size यह सारी चीज़े नहीं पता है बट आप देखोगे issue size approximately 80,000 करोड minimum हो सकता है max to max 1 lakh करोड के आसपास हो सकता है मतलब इतना बड़ा mega IPO आज तक कभी Indian stock market में देखने को नहीं मिला है जो कि अभी हम लोग को future में देखने को शायद से मिल सकता है अगर हम लोग यहाँ पर बात करें book building का जो proportion रहेगा वो कितना रहेगा तो reservation देख लेना QIB के लिए 50% NIS के लिए 15% and retail category के लिए दोस्तों बहुत ही शांदर 35% तक की हिस्सेदारी आपर रखी गई है एक सबसे खास बात है कि retail category को यहाँ पर एक बड़ा IPO में यहाँ पर participate करने के लिए जो size है वो भी आपर रखा गया है So date कब रहेगी तो वापस यहाँ पर यही कहूंगा Second half मतलब अभी जो शुरुआत हो चुकी है उसी में हम लोगों को यह 2021 में देखने को मिल सकता है यह news वापस हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही है and Deloitte and SBA Cap के appointment के बाद यह हम लोगों को और भी तेज होते हुए देखने को मिल है आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते है So यहाँ पर हलचले बाजार में वापस होना शुरू हो चुकी है Obviously एक blind IPO Blind IPO मतलब सब भी लोगों को पता है यह oversubscribe होने वाले पागलों की तरह लोग यहाँ पर पैसा लगाने वाले and जो lucky रहेंगे उनी को यह company का share यहाँ पर मिलने वाले है बहुत ही rare chances यहाँ पर बन सकते है but 35% तक की size retail category के लिए रखा है यह एक गजब की बात हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलने वाली है size से related बात मैंने already यहाँ पर कर लिए 10% से ज़्यादा stake फिलाल तो सरकार यहाँ पर नहीं वेचेगी and फिर भी हम लोगों को valuation की इसाब से अगर company list होती तो 8 लाग करोड से लेके 11 लाग करोड के असपास मतलब जिस दिन company list हो जाएगी directly वो top 3 में company आ जाएगी directly कोई देखनी की जरूरत भी नहीं है अगर हम लोग minimum 8 लाग करोड भी पकड़ लेते तो automatically reliance फिलाल चल रहा है 11 लाग के असपास तो उसी के नीचे हम लोगो directly लिस्टी होते ही हम लोगों को इतनी बड़ी company market capitalization की सबसे देखनी को भी मिल सकती है range तो हम लोगों ने अभी भी देख लिया 80,000 से एक लाग करोड के आसपास यह यह यहापे IPO का size यहापे फिलाल हो सकता है अगर हम लोग pricing की बात करें तो definitely pricing हम लोग नहीं बोल सकते क्योंकि अभी तक बहुत सारी चीज़े valuation से related बहुत सारी चीज़े यहापे calculate हो रही है सो question मारके यहापे कि इसका price कितना हो सकता है कितना भी हो जाए 200 रूपय हो जाए या फिर 2000 हो जाए announcement हुआ था budget में यहापे बहुत ज़्यादा चीज़े सामने आए थी advantage और इसके disadvantage भी है अगर हम लोग यहापे बात करें advantages की कि यहापे benefits क्या क्या मिल सकते तो सबसे पहले अगर कोई बात रहेगे तो transparency यह जोस्तों यहापे list हो जाएगी इनके result सबके सामने यहापे Bombay Stock Exchange के site के उपर हम लोग को इनका PDF पढने के लिए मिल जाएगा उसी के साथ साथ बहुत सारे foreign का जो capital है वो भी attract हो जाएगा क्योंकि उनको भी पता है LIC कितनी बड़ी company है Reliance Industries से भी बड़ी company है यह भी आप लोग को यहापे पता होना चाहिए जो कि company सिर्फ 10% अगर अपना हिस्सा यहापे सरकार बेच सकती है और वो directly number 2 के यहापे आ जाएगी तो आप लोग सोच सकते कि इसका पूरा valuation कितना बड़ा रहेगा थर्ड अगर इसका benefits है तो yes retail investor को भी इतने बड़े company में क्या करने को मिलेगा हिस्सेदारी खरीदने के लिए participate करने का मोका मिलेगा जो कि directly उनके equity में उनको खरीदने का मोका मिल सकता है और सबसे खास बात दोस्तों कि यहापे ownership there will be no change in ownership क्योंकि सरकार कितना सिर्फ 10% के आसपास उससे ज़्यादा वो हिस्सा नहीं बेचेगी तो 90% still जो holding है वो सरकार के पास रहेंगी मतलब सरकार ही इस company के owner यहापे फिलाल रहने वाली है majority stake उनी के पास रहने वाली है तो decision जो भी लेगी वो सरकार ही यहापे लेने वाली है तो यह भी एक यहापे disadvantage फिलाल यहापे बताया जा रहा है दोस्तों यहापे अगर बात करें LSE की उपर अगर NPS की obviously company के NPS भी रहेंगे finance से जोड़ी वी company है तो यहापे 6.15% के NPS हम लोगो यहापे देखने को मिल रहे है बट इतनी भी कोई बड़े NPS की बात नहीं हो रहे क्योंकि company की size ही इतनी बड़ी है तो definitely उसका NPS भी उतना ही बड़ा देखने को हम लोगो मिल जाएगा company की अगर हम लोग presence की बात करें दोस्तों all over India है उसी के साथ 14 ऐसे countries है जहापे भी LIC हम लोगो को काम करते हुए देखने को मिलती है जो कि आप लोग यहापे easily पढ़ सकते है Singapore है, Kenya है, Shri Lanka, Nepal, Bangladesh Kuwait है, Oman है उसी के साथ मौरिश है बहुत सारे countries में हम लोगो यह देखने को मिलते है Qatar है, UAE, UK है उसी के साथ अगर हम लोग यहापे बात करें कौन-कौन से प्लान से यहापे प्रोवाइड करते है सारे mixed प्लान है, जो कि आप लोग यहापे पढ़ सकते हो इसके ओपर हम लोग ज़्यादा टाइम खर्च नहीं करेंगे बढ़ अगर हम लोग बात करें पॉलिसी होल्डर, लगबग 290 मिलियन पॉलिसी होल्डर है बापरे बाप, कितना बड़ा नेटवर के उसी के साथ अगर हम लोग बात करें स्टाफ स्ट्रेंद की, तो लगबग एक लाग दस अजार इंप्लोईस इन कंपनीस के साथ यहाँ पे LIC के साथ जुड़ा हुआ है उसी के साथ अगर हम लोग बात करें इनका जो नेट प्रीमियम का जो इंकम है 337,000 करोड है दोस्तो, 337 इतना बतलब बोलने के लिए भी तक्रीफ हो रहा है कि मतलब आप अंदाजा लगा सकते, इसके आगे भी आप लोग को साथ जिरो लगाने मतलब इतनी गजब का यहाँ पे कमपनी है इनका प्रॉफिट की भी अगर हम लोग बात करें NPAT वो भी हम लोग को धाई हजार करोड के आसपस देखने को मिल रहा है इतनी गजब की कमपनी दोस्ते हो जो IPO से रिलेटेड क्रेज क्यों है कि यह IPO definitely सबकों लोगों को माला माल बनाने वाला ही IPO यहाँ पे हो सकता है यह सभी लोगों को अलरी यहाँ पे पता है सभी लोग यहाँ पे इंतजार कर रहें कि कब आएगा फिलाल तो हम लोग यही कह सकते है कि इससे रिलेटेड जो अपडेट है कि यहाँ पे वापस SBA CAP को और Deloitte को यहाँ पे अपॉइंट किया गया है जिससे रिलेटेड हम लोग कह सकती कि हल चले देखने को मिल रहें और हम लोग आशा करेंगे कि सेकेंड हाफ जो कि अभी जस्ट शुरू हो चुका है सो 31st March 21st से पहले अगर यह IPO आ जाता है तो एक बहुत ही बड़ी हम लोग को यहाँ पे opportunity बाजार में देखने को मिल सकते है कि कि किस तरीकी की यहाँ पे एक demand यहाँ पे raise इस IPO से related हो रही है उसी के साथ साथ बहुत से अरे लोग यह भी सवाल पूछते सर अगर यह LAC का IPO आएगा तो Reliance का क्या होगा अरे यह तो बच्चों जैसा आप लोग बात करे हो Reliance का क्या होगा मतलब इवन दो अगर LAC number 1 जाते Reliance second जाते वो तो market cap की इसाब से थोड़ी ना Reliance और LAC का बिजनेस कोई सेम है यह तो Petrochemicals में काम करते हैं जियो में काम करते हैं रिटेल इनका बिजनेस है तो यह ऐसा मतलब यह तो आप लोग बच्चों जैसी बाते हैं आप लोग कर रहे हो कि हापे यह number 1, number 2 अभी हम लोग देखते हैं कि TCS number 2 पे है बट अगर देखा जा तो IT सेक्टर की वो number 1 है यह insurance वाली कमपनी है और Reliance तो इनका बिजनेस ही अलग है या अलग से ही diversified conglomerate का बिजनेस करते हैं देखने को मिलती है हाँ competition रहेगा कि market cap किसका जादा रहेगा वो चलता रहेगा शेर प्राइस के उपर वो चलता रहेगा बट बिजनेस को कोई फरक नहीं पड़ेगा थोड़ी नहीं इनकी competitor है यह बात आप लोगों ने यहापे जरूर समझना चाहिए आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ही जादा helpful रहोगा तो जरूर इस वीडियो को यहाँ पर लाइक कर देना दोस्तों के साथ यहाँ पर शेर कर देना और उसी के साथ-साथ अगर चानल में फर्स्ट ताम विजिट के है तो सब्सक्राइब भी कर देना तो तक तक के लिए बाई-बाई